हे एवरीवन, आप सब कैसे हैं? मैं हूं CA Piyush Gupta. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि मैंने अपनी लाइफ में अपनी फर्स्ट इनकम कैसे अर्न करी थी, और उसमें ना जो एक बहुत सारी चीज़ें आप पूछते रहते हैं ओवर the time, वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें जो मैं अपनी लाइफ से या अपने एक्सपीरियंस के बेस पे मैंने फॉलो करी हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, सो that कि आप अपनी फर्स्ट earning स्टार्ट कर सकें और जो भी इनकम आप जनरेट करेंगे उसको आप फर्दर ग्रो कर पाएँ। तो सबसे पहले देखिए, जब मैंने फर्स्ट इनकम जनरेट करी थी ना, वो टाइम पीरियड था मेरा आर्टिकलशिप का। यहाँ पे मैं आर्टिकलशिप की जो हमें रेमुनरेशन मिलती थी उसकी बात नहीं, स्टाइपेंड हम बोलते हैं। मतलब सीए के अंदर क्या होता है, अगर आपको आइडिया नहीं है कि सीए फाइनल से पहले हमें सीए के अंडर में ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। उस टाइम पे थ्री इयर्स की हुआ करती थी, तो थ्री इयर्स की हमें ट्रेनिंग लेनी रहती थी जिसमें स्टाइपेंड मिलता था, मतलब सीए हमें एज अ सैलरी हमें प्रोवाइड करते थे। बट सीए के अंदर ना स्टाइपेंड बहुत नॉमिनल होता है, बहुत कम। बस आप इतना मान के चलिए कि हार्डली आपके पेट्रोल का एक्सपेंस उसमें से रिकवर हो पाएगा। तो वैसे कोई सैलरी उस टाइम पे नहीं मिलती थी। अब हुआ क्या कि जब आर्टिकलशिप स्टार्ट हुई तो I was free कि मुझे अभी स्टडी का ऐसा कोई प्रेशर नहीं था। इंटरमीडिएट क्लियर करने के बाद में फाइनल में अभी गैप था, तो उस टाइम पे कुछ time, let's say I think six to twelve months के अराउंड मैं कंप्लीटली फ्री था। मैंने अभी सीए फाइनल की अपनी स्टडी स्टार्ट नहीं करी। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो फाइनल की स्टडी उस टाइम पे स्टार्ट कर देते हैं और वो ओके है, अपनी अपनी स्ट्रेटेजी मैटर करती है, बट मैंने उस टाइम पे वो स्टडी स्टार्ट नहीं करी थी। तो आर्टिकलशिप ही उस टाइम पे बस मेरी रन हो रही थी और बाकी ऐसा कोई मुझे स्टडी का प्रेशर नहीं था। साथ में ग्रेजुएशन चल रही थी, बट ग्रेजुएशन में कितने एफर्ट जाते हैं वो आपको पता है, और सीए स्टडी करते करते ग्रेजुएशन के एफर्ट्स का तो आपको और ज़्यादा अच्छे से आइडिया होगा कि ज़्यादा उसमें पढ़ना नहीं पड़ता है। मुझे ना सीए के अलावा जो अपनी हॉबी थी वो थी टेक्नोलॉजी के अंदर। तो मुझे टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा पसंद है स्टार्टिंग से, मतलब जैसे आ, मतलब आप समझिए ना, वेबसाइट डिज़ाइन करना, और ये मैंने कहीं पे भी किसी से कुछ नहीं सीखा था, तो अपने आप ही एक्सप्लोर कर करके नए नए तरह की वेबसाइट्स क्रिएट करना। जब मैं सीए इंटर लेवल पे था तो मोबाइल को, एंड्रॉयड को मॉडिफाई करना, अब तो सब छोड़ दिया है। उस टाइम पे ऐसा होता था कि पूरा एंड्रॉयड रिमूव करके एंड्रॉयड की जो कस्टम रोम्स वगैरह, शायद अगर आपको टेक्निकली पता हो तो उन चीज़ों को इंस्टॉल करना, उसको सारा चीज़ें, नोटिफिकेशंस वगैरह का स्टाइल, पूरा लुक, सब कुछ चेंज करते रहना, ये कंप्यूटर में और उसमें ये बहुत ज़्यादा हॉबी रहती थी। तो उस टाइम पे आ, मेरा इंटरेस्ट नया डेवलप हुआ था कि इसमें वेबसाइट डेवलपमेंट में। अब वेबसाइट में क्या था कि मैंने बहुत तरीके की वेबसाइट्स अपने प्रैक्टिस के लिए करता रहा, बट उसके साथ बाद मेरे पास चैलेंज आया कि अब मैं इसको मतलब क्या नया क्रिएट करूं। मेरे पास कोई ऑब्जेक्टिव नहीं था, कोई पर्पस नहीं था जिसके थ्रू मैं नई वेबसाइट अपनी क्रिएट करके प्रैक्टिस कर पाऊँ और अपने जो हॉबी है उसको फॉलो कर पाऊँ। उस टाइम पे मैंने अपनी सर्विस को एज अ जो वेबसाइट डेवलपमेंट का काम था उसको मैंने सोचा कि क्यों ना क्लाइंट ढूंढे जाए और क्लाइंट के लिए वेबसाइट डेवलप करके दी जाए। इससे क्या होगा, उनको वेबसाइट मिल जाएगी, मेरी इनकम हो जाएगी, और सबसे बड़ा पर्पस मेरा क्या था कि मुझे एक ऑब्जेक्टिव मिल जाएगा जिसके बेस पे मैं अपनी कुछ नया टारगेट होगा वेबसाइट में सीखने का और करने का।
अब उस टाइम पे आई थिंक हाँ मेरे पास दो क्लाइंट आए थे, मैंने दो क्लाइंट्स अचीव किए थे और दोनों क्लाइंट इंडिया के बाहर के थे। एक अफ्रीका से थे और एक ऑस्ट्रेलिया से थे उस टाइम पे। दोनों ने मुझसे वेबसाइट डेवलप करवाई। वेबसाइट में बहुत सिंपल था, मुझे आता था तो मैंने उनका डेवलप करके दे दिया। और आपको इनकम अगर पूछनी है कि उस टाइम पे कितनी इनकम जनरेट हुई थी तो उस टाइम पे around seven to eight thousand rupees मुझे रिसीव हुए थे टोटल दोनों से मिला के। और कमाल की बात पता है क्या, ये दोनों ही क्लाइंट जब मैंने सोचा उसके पंद्रह दिन के अंदर मुझे मिल गए। मैं अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। पहली चीज़ ये कि वो क्लाइंट मुझे मिले कैसे, इस चीज़ को आप फॉलो कर सकते हो अपनी प्रैक्टिस में, और अगर आप किसी और तरीके के वर्क कर रहे हो तो आप उस पर वर्क कर सकते हो कि अपने क्लाइंट कैसे अचीव करने हैं। अब देखो, जो क्लाइंट्स थे वो इंडिया के बाहर के थे, तो डेफिनेटली उनको फेस टू फेस तो मैं कभी मिला नहीं है, पर्सनली मैं ऐसा नहीं जानता था। तो मैंने सोशल मीडिया का यूज़ किया। Instagram उस टाइम पे इतना फेमस नहीं था, तो मेनली क्या फेसबुक ज़्यादा चलता था, तो फेसबुक ग्रुप्स होते थे। मैंने फेसबुक ग्रुप ज्वाइन किया, उसमें मैं अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करता रहता था और वहाँ पे पर्सनली वन टू वन लोगों से कनेक्ट किया और तब जाके मुझे वो क्लाइंट मिले। तो अगर आप अभी भी अपनी प्रैक्टिस में हैं या कोई भी इस तरीके का वर्क करते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपको ऑनलाइन सर्विसेज का यूज़ करना चाहिए। फेसबुक ग्रुप उतने ज़्यादा एक्टिव नहीं है जितने पहले हुआ करते थे, बट आज भी बहुत एक्टिव हैं। तो फेसबुक ग्रुप जो आपके उससे रिलेटेड है, आप वहाँ पे ज्वाइन करिए और वहाँ पे लोगों को गाइड करिए। जब लोगों को सर्विस मिलेगी, उनको लगेगा कि हाँ इस पर्सन के पास नॉलेज है, तो वो आपसे अपने आप ही पेड सर्विस के लिए कॉन्टैक्ट करेंगे। तो वहाँ पे आप मतलब ये देखिए कि बाहर के क्लाइंट्स को मैं पहुँच पाया, और जबकि वो मेरा मेन प्रोफेशन था भी नहीं। अब इस टाइम पे जो मेरी इनकम हुई थी ना, उस टाइम पे मुझे ध्यान है मैंने दो चीज़ें परचेज करी थी। एक मोबाइल, फर्स्ट स्मार्टफोन मेरा अपने इनकम से था, उससे पहले भी मोबाइल था बट स्मार्टफोन नहीं था, तो ये फर्स्ट स्मार्टफोन मैंने परचेज किया था और वो मेरी अपनी इनकम से था। स्मार्टफोन उस टाइम पे मैंने जो लिया था वो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड अराउंड का था। हाँ, उस टाइम पे थोड़े सस्ते थे, मैंने नॉर्मल लो एंड मोबाइल ही लिया था। अब उसके अलावा मैंने एक परचेज किया था डेस्कटॉप मॉनिटर, कंप्यूटर का मॉनिटर परचेज किया था। पहले मेरे पास स्मॉल साइज का था, फिर मैंने उसको बड़े साइज का परचेज किया था। तो आई थिंक ऐसा ही कुछ एट थाउजेंड के अराउंड में दोनों चीज़ें आ गई थी। तो ये मेरी फर्स्ट इन्वेस्टमेंट थी। अब इसके बाद क्वेश्चन जो आपके माइंड में आता है कि सर आपने फर्दर फिर इसमें और भी वर्क किया क्या, ये इनकम और जनरेट करी? नहीं, मैंने इस पर और ज़्यादा वर्क नहीं किया। रीज़न बीइंग मेरा पर्पस स्टार्टिंग से मतलब बिल्कुल क्लियर था कि स्टडी के साथ में मुझे earning के पीछे नहीं जाना। मेरे पेरेंट्स ने मुझे यही सजेस्ट किया था, उनका था कि earning आप देखो एक्सपेंस कम कर लो, चीज़ें मैनेज कर लो, बट अपने खर्चे मत बढ़ाओ। अगर फाइनेंशियली कुछ कंस्ट्रेंट है तो आपको लगता है कि हाँ पैसे की रिक्वायरमेंट, अपने एक्सपेंसेस को मैनेज करो, बट जब स्टडी का टाइम और स्पेशली सीए जैसी स्टडी में जहाँ पे आपको पूरा डेडिकेट होना पड़ता है, वहाँ पे आप earning की तरफ मत जाओ। earning की तरफ जाने से क्या होगा कि आपका ना ध्यान earning की तरफ ज़्यादा जाने लगेगा और स्टडी की तरफ कम। अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो या college से रिलेटेड स्टडी कर रहे हो और आपको एक्चुअल में पता है कि वहाँ पे इतनी ज़्यादा एफर्ट्स नहीं जाते, इतना ज़्यादा टाइम नहीं जाता, तो डेफिनेटली फिर आप उसमें ज़्यादा आ, मतलब अपनी earning की तरफ टाइम दे सकते हो, दैट्स टोटली ओके, क्योंकि आपको पता है कि college में उतनी पढ़ाई नहीं हो रही है, तो बेटर है अपनी earning पे वर्क करो। बट अगर आप कुछ सीरियसली ज़्यादा एफर्ट्स वाला पढ़ रहे हो तो बीच में डाइवर्ट मत हो, अपनी स्टडी पे ही फोकस रखो। So this was my first income जो बहुत डिफरेंट थी, मतलब सीए से रिलेटेड थी ही नहीं। अगर आपको पता करना है कि मैं फर्स्ट जॉब कैसे अचीव करी, फर्स्ट क्लाइंट कैसे मिला, फर्स्ट क्लाइंट से मैंने क्या फीस चार्ज करी, और अभी मैं कंसल्टेंसी के लिए इतनी हाई फीस कैसे चार्ज कर पाता हूँ, क्या फीस चार्ज कर लेता हूँ, तो उन आप मुझे कमेंट करके बताना इसमें से आपको क्या-क्या पूछना है। मैं कोशिश करूंगा जल्दी आपके लिए इन सब चीज़ों के ऊपर एक वीडियो लेके आने की, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि ये वीडियो जल्दी जल्दी आपको फिर मिलती जाएंगी। Bye bye.